लखनऊ विश्वविद्यालय की स्थापना के 100 साल पूरा होना जहां हम सभी के लिए प्रसन्नता का विषय है, वहीं यह भारतीय शिक्षा जगत की एक ऐतिहासिक घटना भी है। मैं इसे ऐतिहासिक घटना इसलिए मानता हूं क्योंकि भारत के कुछ ही विश्वविद्यालय ऐसे हैं जिन्होंने अब तक अपना शताब्दी वर्ष मनाया है। यह लखनऊ विश्वविद्यालय भारत के सर्वाधिक पुराने शिक्षण संस्थाओं में से एक है और यह संस्था 1862-63 के आसपास कैनिंग कॉलेज के रूप में प्रारंभ हुई और 1920 में विश्वविद्यालय के रूप में यह परिवर्तित हुई। साथियों, यह संयोग ही है कि भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद यह कॉलेज के रूप में स्थापित हुआ। उसके बाद जब भारत के राजनीतिक स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत हुई, जो कि 1920 के असहयोग आंदोलन से जोड़कर देखी जाती है, उस समय में इसे विश्वविद्यालय का स्वरूप मिला था। यानी भारतीय राष्ट्र की चेतना के विकास क्रम के साथ विश्वविद्यालय के विकास क्रम का यह अद्भुत संयोग दिख रहा है। जब कोई संस्था 100 साल पूरे करती है तो यह उस संस्थान की मजबूती और प्रतिष्ठा से तो जुड़ती ही है, साथ ही यह घटना उस संस्थान की गौरवशाली परंपरा को भी एक नया स्वरूप प्रदान करती है। जब कोई संस्थान इतने लंबे समय तक न केवल सरवाइव करने में बल्कि थ्राइव करने में भी सफल रहा, तो यह इस बात का प्रमाण है कि उस संस्थान के फाउंडेशन वैल्यूज महान और टाइमलेस होंगे। मित्रों, लखनऊ विश्वविद्यालय का 100 वर्षों का इतिहास यदि हम पलट कर देखें तो हम पाएंगे कि एक एक से एक महान शख्सियतें इस विश्वविद्यालय परिसर में पली हैं, बढ़ी हैं।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।